Hello students, so let's start today's lecture. Today we are going to revise topic और concept called as consignment, जिसमें बच्चे बहुत ज़्यादा डरने की कोशिश करते हैं। रीजन बिहाइंड the same कि ये आपके 11th and 12th standard में पहले नहीं था और बार बार कंसिस्टेंटली ये होता है कि सर कंसाइनमेंट में पढ़ा दो। तो सबसे पहले आप इसको अपना बिजनेस समझने की कोशिश करो कि आप एक बहुत बड़े क्या हो, बिजनेसमैन हो। किस चीज़ का बिजनेस करते हो आप? कोल्हापुरी सैंडल का। ध्यान भूल गए क्या? कोल्हापुरी सैंडल का आपका बिजनेस है, करोड़ों का व्यापार है। अभी आपको लग रहा है कि मैं कोल्हापुर में बैठ के इतना कितना सेल कर पाऊंगा कोल्हापुर सैंडल। तो आपने क्या किया, अपने एजेंट्स बनाने चालू किए। सो जब आपने एजेंट्स बनाया, बोला कि देखो आप टेंशन लो ही मत, मेरा इतना फेमस प्रोडक्ट है कि बस एक टाइप का आप अपने यहाँ स्टॉक रखो, कोई आए तो बोलने का लेना है तो ले, नहीं तो निकल, ठीक है। अपना ब्रांड इतना स्ट्रांग है। गॉट my point, समझ में आ रहा है? सो इस तरह बोला। अब मैंने जो आपको बताया, अभी जो आपको बताया कि एक था कौन कंसाइनमेंट के अंदर, एक कौन था, ओनर था, अभी समझने की कोशिश करते हैं, और दूसरा कौन था बच्चों, एजेंट। देख रहे हो? सो इस एजेंट को ओनर क्या कर रहा है, कोल्हापुरी सैंडल बेचने की कोशिश कर रहा है। अब उसको सब जगह एजेंट बनाने हैं, तो वो क्या कर रहा है, वो एजेंट बना रहा है। तो जो ओनर है उसी को अपन क्या बोलते हैं यहाँ पास, कंसाइनर, और जो एजेंट है उसको क्या बोलते हैं, कंसाइनी। कंसाइनी बोलता है हाँ मैं बेच दूंगा तो तू क्या देगा मेरे को, बोलते हैं क्या लेगा तू, बोलता है कमीशन दे देना थोड़ा सा पार्ट। तो कंसाइनी को क्या मिल जाता है, कमीशन। कंसाइनर किस चीज में मजा करता है, अपना प्रॉफिट में। अब आपको पूरे देश भर में पूरे आपको क्या चाहिए, एजेंट चाहिए। तो आप क्या करोगे, सब एजेंट बना दोगे, सारे बहुत सारे एजेंट बना दोगे। फिर आप देखोगे कि यार हर एजेंट का क्या होता है, एक बिहेवियर, तरीका बिजनेस करने का अलग अलग रहता है। कोई आएगा आपके आउटलेट में एजेंट के, बोलेगा ए पहनने का नहीं, देखने का नहीं, नापने का नहीं, पैसे पहले दो फिर उसके बाद। तो कोई लेगा क्या? नहीं। तो हर एजेंट किस तरह से काम कर रहा है और वो कितना सेल कर रहा है, कितना उसके उस एजेंट को, आपने भी सुना है किसी को अपन ने एजेंसी दी, वो यदि ठीक से नहीं चला रहा है तो अपन उससे एजेंसी ले लेते हैं और किसी और को दे देते हैं। That is called as just agency licence और something like that. Same way में यदि कोई कंसाइनी, कोई एजेंट अच्छे से काम नहीं कर रहा है, पैसे टाइम से भेजता नहीं है, प्रॉब्लम देता है, फालतू के खर्चे बताता है, तो हम क्या बोलेंगे, देखो ये एजेंट अपने को प्रॉब्लम दे रहा। अब ये पता कैसे चलेगा, देश भर के अंदर आपके 250 प्लस एजेंट्स हैं, आपको कैसे पता चलेगा कि कौन सा एजेंट प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है? तो हम क्या करते हैं, उस हर एजेंट का हम एक अकाउंट बना देते हैं, उससे उसने कितना हमने गुड्स भेजा, कितना हमने एक्सपेंस किया, कितना उसने एक्सपेंस किया, उसने कितने का सेल किया, कितना क्लोजिंग स्टॉक है, और एक्चुअल में उस एजेंट के कारण हमको प्रॉफिट कितना हो रहा है।
तो हम हर एजेंट का जो अकाउंट बनाते हैं उसी को अपन बोल रहे हैं क्या, कंसाइनमेंट अकाउंट। क्या पहले स्टोरी लाइन से समझ में आ रहा है? अब आप बहुत बड़े बिजनेसमैन थे, भूल नहीं जाना। अब आपने एजेंट बनाया, अब एजेंट का अकाउंट एजेंट बनाएगा क्या? वो तो बेचारा छोटा सा आदमी है, अनपढ़ गंवार है, राइट। आप पढ़े लिखे हो, आप क्या बोलोगे, तू कुछ मत कर, हम खुद ही बना लेंगे। आपने उसका अकाउंट बनाया, हाँ इसको गुड्स भेजा, उसी को क्या बोलते हैं, ये देखो consignment account in the books of consignor, मतलब कंसाइनर ओनर, ओनर के बुक्स में बन रहा है। किसका अकाउंट बन रहा है? Consignment account. अब कंसाइनमेंट बहुत सारे सभी अकाउंट को यदि कंसाइनमेंट अकाउंट बोल देंगे तो पता कैसे चलेगा कौन सा एजेंट है ये? तो इसीलिए बोलते हैं consignment to Chintu of Delhi, consignment to Pintu of Delhi, consignment to. अब जब एक बहुत बड़ी सिटी होती है, मुंबई, दिल्ली, पुणे, ऐसी बड़ी बड़ी सिटीज, बैंगलोर, तो उसमें मल्टीपल क्या होते हैं, एजेंट्स होते हैं। जैसे आप किसी भी का भी एग्जांपल दे दो, एक टाइप के सब कौन है, एजेंट है। जैसे आप मारुति, क्या वो ओनर बैठा है आपके मारुति, बीयू भंडारी, ये these all are agencies will be called as work as an agent. वो किस चीज के लिए काम कर रहे हैं? प्राइस कौन फिक्स करता है? कंपनी। इतने में ही भेजना है, तुमको क्या मिलेगा? कमीशन। फिर अब ये एक्स्ट्रा कमाने के लिए ये टू व्हीलर फोर व्हीलर वाले जो एजेंसी लेते हैं क्या करते हैं, अलग अलग टाइप की एसेसरीज रखते हैं, ये पॉलिश वो पॉलिश। ये क्या मारुति कंपनी या हुंडई या कि BMW company बेचती है क्या? नहीं, ये कौन करता है? खुद एजेंट करता है। एजेंट भी खुद के शोरूम में कुछ और प्रोडक्ट एडिशनल रख सकता है ताकि वो बेच सके, उसका खुद का प्रॉफिट रहेगा, उसको किसको नहीं देने की जरूरत है, ओनर को, कंसाइनर को, मारुति कंपनी को कुछ भी देने की जरूरत नहीं है। लेकिन मारुति कंपनी को किसमें इंटरेस्ट है बताओ? बस उसके प्रोडक्ट को सेल होने से, और उसके ऊपर का कमीशन किसको दे देता है? कंसाइनी एजेंट को दे देता है। तो ऐसे एक बिजनेस नहीं है, जैसे आपका लोकल बिजनेस है, लोग बहुत दूर दूर से पढ़ रहे हैं तो अलग अलग, यहाँ आप लोग को सुजाता मस्तानी समझ में आती है, राइट। बहुत सारे ऐसे WS baker है, who are they? उनका कोई रोल नहीं है, जो भी प्रोडक्ट है उसके ऊपर उनको क्या मिलता है? कमीशन। बोलते हैं तुमको बेचने की और कस्टमर लाने की जरूरत नहीं है, तुम आउटलेट ओपन करके रखो, कस्टमर खुद आएगा। या कि फिर से कुछ बोलते हैं कि आप अपने लोकल मार्केट का अच्छे तरीके से समझते हो तो आप खुद से क्या करो, कुछ एक्सपेंस करो, कौन सा बेस्ट मोड ऑफ एडवर्टीजमेंट है। तो कुछ लोग ऑटो रिक्शा में करेंगे, कुछ लोग रेडियो में करेंगे, कुछ लोग टेलीविजन में करेंगे लोकल, कुछ लोग अलग अलग मोड से पैम्पलेट, ब्रोशर, मॉल के सामने अपना अपना तरीके से करेंगे। उसका कॉस्ट वो किसके बिहाफ पे कर रहा है? ओनर के बिहाफ पे कर रहा है। कौन? एजेंट, एजेंट जिसको बोलते हैं कंसाइनी। तो ये पैसा किससे लेगा एजेंट? एजेंट बोलता है देखो मेरे को कमीशन से मतलब है, तुम बोलोगे एडवर्टीजमेंट करना है, चलो मैं यहां बैठा हूं कर देता हूं, लेकिन इसका खर्चा तुम देखो, मेरे से मतलब नहीं। समझ में आ रही बातें? तो इस टाइप से कुछ कंसाइनमेंट का कंसेप्ट होता है।
तो कंसाइनमेंट अकाउंट एक टाइप का पर्सनल अकाउंट भी है और नॉमिनल अकाउंट भी है। क्यों ये बोला गया है? क्योंकि यहाँ पर कुछ ना कुछ पर्सनल अकाउंट रिलेटेड भी एंट्रीज रिकॉर्ड होती हैं और नॉमिनल अकाउंट रिलेटेड भी। तो जो डेबिट साइड है कंसाइनमेंट अकाउंट का, consignment to Chintu of Delhi, उसके डेबिट साइड में एक टाइप से सभी टाइप के एक्सपेंसेस को अपन रिकॉर्ड कर देते हैं और क्रेडिट साइड में जो भी इनकम आती है वो रिकॉर्ड कर देते हैं। ये एग्जैक्टली किसकी तरह है? ट्रेडिंग पीएनएल अकाउंट की तरह। एक्चुअल में पीएनएल भी नहीं बोलेंगे, ट्रेडिंग एंड पीएनएल का कॉम्बिनेशन बोलेंगे, because इसमें कुछ डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट दोनों टाइप के एक्सपेंसेस इसमें आने वाले हैं। ठीक है, उस कंसाइनमेंट के ऊपर जो हुआ है, जब गुड्स हम भेजते हैं तब लिखा जाता है टू गुड्स। ये टाइप का परचेज है, जितना भी हमने परचेस किया था, जितना भी ओनर ने परचेस किया था, वो कहाँ भेज रहा है? इस कंसाइनमेंट को भेज रहा है। इसलिए वो वर्ड क्या यूज कर रहा है, इस कंसाइनमेंट को अपन ना एक टाइप का बिल्डिंग अकाउंट समझो। कौन सा अकाउंट बनो समझो, एक टाइप का बिल्डिंग अकाउंट है। अब जब आप बिल्डिंग बनाते हो तब आपको क्या क्या लगता है बताओ? आयरन भी लगेगा, सीमेंट भी लगेगा, ब्रिक्स भी लगेगा, लेबर भी लगेगी। तो आप क्या करते हो? Labour account debit, bricks account debit, cement account debit, ऐसे करते हो क्या? नहीं, क्या करते हो आप? Building account debit. अब ये कंसाइनमेंट भी एक टाइप का बिल्डिंग है, एक अकाउंट हेड है, इसके ऊपर जितना भी एक्सपेंस होगा तो अपन इसको क्या करेंगे, इसको डेबिट करेंगे। तो consignment account debit to salary है तो कंसाइनमेंट अकाउंट डेबिट टू आएगा, कैश जा रहा है, इस टाइप से समझ में आ रहा है। तो हमको इसको कैसे देखने का है, एक हेड अकाउंट हेड की तरह देखने का है। सो इसके ऊपर जो भी हमने परचेस किया तो क्या लिखेंगे, consignment to goods sent on consignment. एक टाइप की ये जर्नल एंट्री भी हो रही है, consignment to goods sent on consignment. Consignment to bank, यदि कोई ओनर खुद खर्चा करता है तो उसको कंसाइनमेंट टू एक्सपेंस। मैं एक काम करता हूं, अपन आते हैं उसके पास, मैं आपको इसका इन्वॉल्वमेंट बताता हूं पास से, क्या क्या स्टेप्स इन्वॉल्व रहते हैं। सबसे पहला काम होता है goods sent by consignor. Owner goods भेजता है, जैसे ही भेजता है ऑन the way होता है, कंसाइनर फोन लगाता है कंसाइनी एजेंट को, बोलता है देख भाई मैंने 10 लाख का मटेरियल भेजा है, कम से कम 6 लाख तो तू एडवांस भेज। तो क्या होता है, advance paid by consignee to consignor. ऐसा क्यों करता है? पता चला मटेरियल भी ले ले, पैसे भी उसको बाद में बेचे भी, पैसे भी खुद डका जाए, मटेरियल भी, तो मतलब डबल प्रॉफिट, राइट। और वो कहां तक भागेगा कंसाइनर अपना। फिर उसके बाद जैसे ही एडवांस आ जाता है तो एक्सपेंस इंकर्ड बाय कंसाइनर, कौन कौन से एक्सपेंस इंकर्ड करेगा, लोडिंग का, फिर ट्रांसपोर्ट का, ट्रांसपोर्ट के टाइम में जो इंश्योरेंस लगता है उसका, ड्राइवर, जो भी चीजें लगेंगी लॉरी वगैरह के लिए, सब कुछ वो करेगा। कौन? ओनर। जैसे ही वहां गुड्स पहुंच जाएगा वहां कौन एक्सपेंस करने वाला है? कंसाइनी।
कंसाइनी किसके बिहाफ में लेकिन करेगा? ये तो एक एजेंट है, बोलता है मेरे को कुछ मतलब नहीं, मेरे को सिर्फ कमीशन से मतलब है। कंसाइनर के बिहाफ में बोलता है यहाँ आ गया हूँ, यहाँ आ गया मटेरियल, अब यहाँ का तुम ऑक्ट्राय, लेबर, अनलोडिंग, गोडाउन का। अब कंसाइनर अब वहां से आके थोड़ी ना, दुबई से आके यहाँ थोड़ी ना पेमेंट करेगा, समझ में आ रहा है? तो बोलता है कंसाइनी एक काम करो, उसको पेमेंट कर दो, मैं तुमको दे दूंगा, या मेरे मटेरियल जो बेचोगे ना मेरा, उससे पैसे काट लेना। समझ में आ रहा है? सो कौन पेमेंट कर रहा है? कंसाइनी पेमेंट कर रहा है। Sale to customer by consignee sale करेगा अभी यहाँ पर। अब कंसाइनी क्या कैलकुलेट करेगा? अच्छा इतना बेच लिया है, अभी क्या कैलकुलेट करेगा? कमीशन, मेरे को कमीशन कितने मिलने वाला है। और ये अकाउंट कौन मेंटेन कर रहा है बताओ? कंसाइनर। वो बोलेगा अच्छा यार इसको अब इसने इतना बेच लिया है तो इसका इस कंसाइनमेंट में ये कमीशन इस कंसाइनमेंट का एक खर्चा है, एक्सपेंस है, हमको देना पड़ेगा। देखो हर कंसाइनमेंट का हमारा अल्टीमेट कंक्लूजन क्या है बताओ? कि उस पर्टिकुलर कंसाइनमेंट से हमको प्रॉफिट कितना हो रहा है। क्या ये बात समझ में आ रही है? सो क्या निकाला जाएगा? कमीशन। एक और आपने देखा है ये क्लोजिंग स्टॉक का कंसेप्ट कहाँ ट्रेडिंग अकाउंट में क्यों करते हैं बताओ बच्चों? हमने इन्वेंट्री के टॉपिक में भी बात किया और भी बहुत जगह टॉपिक था। हम क्लोजिंग स्टॉक क्यों कैलकुलेट करते हैं? Due to the matching concept. Matching concept कैसा? जब अपन एक ट्रेडिंग या कोई भी अकाउंट बनाते हैं तो जो अमाउंट का गुड्स परचेस किया है और जितना सेल किया है उन दोनों को आपस में कंपेयर करने के लिए आप परचेस ज्यादा करते हो, ध्यान से सुनो, हम परचेस ज्यादा करते हो सेल कम करते हैं तो मैच नहीं होता वो। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल लिख के समझा देता हूं। ये आपका फॉर एग्जांपल ट्रेडिंग अकाउंट है, आपने परचेस किया फॉर एग्जांपल 100 रुपीज का, ओके, और उसके कॉस्ट में से क्लोजिंग स्टॉक समझ लो 90 रुपीज का बचा हुआ है, सिर्फ आपने 10 रुपए का बेचा है, 10 रुपए का आपका आपने लेकिन कितने में बेचा? 40 रुपीज में। सेल कितने का किया? 40 रुपीज में। क्या ये कंपेरेटिबल है? यदि मैं ये लिखूं नहीं, ये मैं हटा दूं, क्या ये कंपेरेबल है? 100 रुपए का गुड्स 40 रुपए में बेच दिया, बोले क्या है, राइट? तो हमें मैचिंग कंसेप्ट करने के लिए कि ये, अब मैं सेल हटा रहा हूं, ध्यान से देखना, हमने बहुत बार पढ़ा है ये, क्लोजिंग स्टॉक लिख दिया, कितने का? 90 रुपीज का। एकदम एक्सट्रीम सिचुएशन ले रहा हूं ताकि आपको ज्यादा अच्छे से कोरिलेट कर पाए। 100 डेबिट है, 90 क्रेडिट है, बताओ नेट डेबिट कितने से है? डेबिट कितने से? 10 रुपीज से। इसको मैं कट कर देता हूं, ये दोनों अब किसी काम के नहीं। और सेल कितने में किया बताओ बच्चों? 40 रुपीज में। सिर्फ ये क्लोजिंग स्टॉक मैचिंग कंसेप्ट लाने के लिए कि जितना कॉस्ट स्टॉक बचा है उसको एक टाइप के लिए इस ट्रेडिंग अकाउंट से निकाल दो। जितना परचेस किया था कितना 100, उसमें से 90 बचा है, निकाल दो 90। एक्चुअल में परचेस कितना है हम देखेंगे 10, परचेस कितना 10, सेल कितने में किया है 40, तो प्रॉफिट हमारा कितना हो रहा है?
समझ में आ रहा है क्या? तो ये ध्यान रखना, मैचिंग कंसेप्ट समझ में आ रहा है। तो हर जगह ये इवन कंसाइनमेंट स्टॉक में, कंसाइनमेंट में हमने भर भर के गुड्स बेचा, भेज दिया है, सेंड कर दिया है, उसमें से पूरा क्लोजिंग स्टॉक में आप बोलो प्रॉफिट ही नहीं हो रहा है, तो ये गलत तरीका हो जाएगा कंपैरिजन का। समझ में आ रही बातें? तो इसलिए हम क्या करते हैं बच्चों, हम क्या बनाते हैं, क्लोजिंग स्टॉक कैलकुलेट करके। अब उसको कैलकुलेट कैसे करना है वो अपन देखेंगे, इसलिए क्लोजिंग स्टॉक का कंसेप्ट आता है। सो क्लोजिंग स्टॉक बनाएंगे तो उसके बाद क्या निकलेगा हमारा, प्रॉफिट और लॉस, एंड लास्ट में होता है सेटलमेंट बाय कंसाइनी। जितना पैसा आया है बेचने से मटेरियल, जो मैंने कंसाइनर के बिहाफ में खर्चे किए हैं वो हटा देता है, जितना मैंने एडवांस पे कर दिया वो हटा देता है, जितना उसको कमीशन लेना है वो हटा देता है, बचा हुआ पैसा किसको भेज देता है, कंसाइनर को। इस कंसेप्ट में किसको क्या प्रॉब्लम है, पहले स्टोरी लाइन एकदम क्लियर है ना। डर आपको तभी लगेगा जब आपको स्टोरी ही नहीं समझ में आ रही है। कंसाइनमेंट का बिजनेस कैसे होता है, जैसे गुड्स सेंट ऑन अप्रूवल और रिटर्न बेसिस, आपको कंसेप्ट ही नहीं पता है कि ये कौन सा टॉपिक है, कौन सा कंसेप्ट है। Amazon, that will be connected. यहां बस कैसा है, सुजाता मस्तानी या कोई आपका ये टू व्हीलर फोर व्हीलर के शोरूम हो गए, और आज की डेट में तो हर बिजनेस एक टाइप का क्या चला रहा है, एक टाइप का कंसाइनमेंट ही चला रहा है। और हम भी चलाते हैं और हम भी ऐसे ही अकाउंट बना देते हैं उस पर्टिकुलर ब्रांच का, हम देखते हैं उस ब्रांच में हमने कितना खर्चा किया है और उससे कितना पैसा आया है। हमारे यहाँ जनरली कोई क्लोजिंग स्टॉक नहीं होता और हम देखते हैं उस पर्टिकुलर ब्रांच से कितना प्रॉफिट हो रहा है। समझ में आ रहा है? नहीं तो हमको यही नहीं समझ में आएगा कि कौन से ब्रांच से हमको प्रॉफिट हो रहा है और कौन सी ब्रांच से नहीं हो रहा। और जिस ब्रांच से यदि आप भी सब बड़े बड़े ओनर हो, बताओ सबका 1000 करोड़ का टर्नओवर ऑफ बिजनेस है, बहुत सारी कोल्हापुरी सैंडल आप बेच रहे हो, मतलब जिस कंसाइनमेंट से या जिस ब्रांच से, जिस यूनिट से, जिस सिटी से, जिस जगह से आपको प्रॉफिट नहीं हो रहा है, वो एजेंट आप क्या करोगे, रिप्लेस कर देंगे, नहीं तो बंद कर देंगे। बोलेंगे इस एरिया में अब कश्मीर में कोई कोल्हापुरी सैंडल नहीं पहनने को रेडी है, तो अपन क्या करेंगे, कश्मीर में बोलेंगे मत पहनो, बंद कर देंगे वहां का एजेंट, क्यों एक्स्ट्रा खर्चा करें। Got my point? तो ये बहुत ज्यादा जरूरी रहता है। अब आते हैं इन सब चीज में, इसके अंदर स्टेप्स इन्वॉल्व थे कौन कौन सा। सबसे पहले क्या करेंगे, स्टेप्स एकदम याद रखना, हर क्वेश्चन में यही स्टेप्स रहने वाले हैं। सबसे पहले गुड्स क्या करा जाएगा, goods sent by consignor to consignee, advance payment made by consignee to consignor, expense incurred by consignor, expenses incurred by consignee on behalf of consignor। ये करने के बाद क्या करेगा, सेल करेगा। कौन, consignee will made sale.
To the customers. Okay, consignee will make sale to customers. Next क्या आएगा, उसके बाद जैसे ही सेल करेगा वो अपना कमीशन कैलकुलेट कर लेगा। वो बोलेगा भाई मेरा कमीशन मेरे को इतना मिलने वाला है। कमीशन मिलने के बाद वो क्या करेगा, बोलेगा भाई जितना पैसा आया है हमको भेजना है किसको आगे, तो हम क्या करें, सबसे पहले क्लोजिंग स्टॉक कैलकुलेट करते हैं। कौन करेगा ये सब, कंसाइनर कर रहा है, सॉरी हाँ ध्यान रखना। कंसाइनर क्या करेगा, भाई इससे कितना पैसा लेना है, ऐसे सोचो, हम मालिक है, हम एजेंट वगैरह वाला टाइप से नहीं, पॉइंट से नहीं सोचेंगे, हम ओनर है। हम क्या करेंगे, सेल कर लिया, क्लोजिंग स्टॉक कितना था निकाल दो, बचा हुआ हम क्या निकालेंगे अभी, प्रॉफिट। और प्रॉफिट निकालने के बाद हमको ये प्रॉफिट समझ में आ जाएगा। फिर हम अपन कंसाइनी अकाउंट बनाएंगे, कंसाइनी अकाउंट से हम ये देखेंगे कि हमको कितना पैसा इससे नेट और रिसीव होने वाला है। ठीक है, अभी मैं एक बार और थ्योरी में भी आ जाता हूं, फास्ट से मैं बता रहा हूं, बस सुनते जाना। हाँ, सबसे फर्स्ट पॉइंट में लिखा हुआ है कंसाइन मींस क्या होता है, टू सेंड। तो कंसाइनमेंट कैसे आया इसके बारे में वो बताने की कोशिश कर रहा है। तो कंसाइनमेंट अकाउंट क्या है, one person send goods to another person और फर्म, इसके बारे में बोला गया है। पार्टी जो भेजता है उसको कंसाइनर या प्रिंसिपल बोलते हैं, जो पार्टी रिसीव करता है उसको कंसाइनी या एजेंट बोलते हैं। प्रिंसिपल को ओनर और प्रॉफिट मिलता है और किसको क्या, एजेंट को क्या मिलता है, कमीशन मिलता है। ओनरशिप ऑफ गुड्स हमेशा किसके पास रहती है, कंसाइनर के पास रहती है, भले वो कहीं भी भेज दे गुड्स, ओके, जब तक वो सेल नहीं हो जाता। नेक्स्ट एक कंसेप्ट आता है प्रोफार्मा इनवॉइस। एकदम सिंपल तरीके से समझना कि एजेंट को ये ना पता चले कि हम कितना प्रॉफिट कमा रहे हैं, इसीलिए हमेशा जब वो गुड्स भेजता है तो आपको क्या लगता है मारुति शोरूम और हुंडई शोरूम वाले अपने एजेंट को बताते होंगे देख मैं सिर्फ 4 लाख में गाड़ी मैन्युफैक्चर कर लेता हूं और मैं तुमको बोलता हूं कि 9 लाख में बेचो और मैं तुमको 5,000 रुपए दे देता हूं एक गाड़ी के ऊपर। ऐसा हो रहा है क्या? वो क्या करते होंगे, देखो तुमको इन सब से पढ़ना नहीं है, 9 लाख में तुमको गाड़ी बेचनी है, तुमको 5 या 10 हजार रुपए पर गाड़ी का फॉर एग्जाम्पल एक कमीशन मिल जाएगा। समझ में आ रहा है? तो वो किसमें भेज रहे हैं व्हीकल, प्रोफार्मा इनवॉइस, एक टाइप का वो इनवॉइस प्राइस में जो गुड्स भेजा जाता है उसी को बोल दिया गया है प्रोफार्मा इनवॉइस। ओके, प्रोफार्मा मतलब क्या होता है, आप कंफ्यूज हो गए, एस्टिमेटेड, प्रिलिमिनरी बिल या एक टाइप का फॉर्म रहता है। समझ में आ रहा है? ये कोई इनवॉइस नहीं रहता कि पैसे इससे मिलने वाले हैं। चलो नेक्स्ट आते हैं, हमारा क्या होता है, एक टाइप का स्टेटमेंट रहता है। नेक्स्ट आता है वही है, कंसाइनी रिकवर्स ऑल एक्सपेंस, जितना भी एक्सपेंस रहेगा, जितना पैसा देना है वो सब रिकवर कर लेगा। कंसाइनी क्या करेगा, एडवांस देगा कंसाइनर को। कंसाइनी रिसीव क्या करेगा, कमीशन करेगा। और del credit commission, ordinary commission, इसके बारे में हम आगे देखेंगे। नेक्स्ट आता है consignee sends to the consignor statement. हाँ, एक वर्ड आता है अकाउंट सेल्स का। कंसाइनी क्या करता है, हर एक पर्टिकुलर पीरियड, मंथ, क्वार्टरली, हाफ ईयरली, ईयरली, जैसा भी उनके आपस में डील हुआ होगा प्रिंसिपल एंड एजेंट के बीच में, उस टाइप से एक वो क्या भेजता है, अकाउंट सेल्स भेजता है। अकाउंट सेल्स के अंदर नाम से कंफ्यूज मत हो जाना, सिर्फ सेल्स की डिटेल है, उसमें पूरा जन्म कुंडली लिख के भेजता है कि कब आया गुड्स, कितने का आया गुड्स, उसके बाद कितने में बेचा, कितना आपने मैंने एक्सपेंस किया, this that, commission, सब कुछ लिख के भेजता है। कितना स्टॉक गुड्स में है, कितना एबनॉर्मल लॉस हो गया, कितना टूट गया, कितना चोरी हो गया, सब लिख देता है। That will be called as account sales. Firm usually क्यों कर रही है ये सब, ओनर क्यों कर रहा है ये सब, कंसाइनर क्यों कर रहा है? To ascertain the profit and loss on each consignment और consignment to the each consignee, हर एक कंसाइनमेंट का प्रॉफिट निकालने के लिए। ओके, नेक्स्ट आता है, अब ये कंसाइनमेंट एक ट्रांजैक्शन है जो यहाँ पर लिखा गया है, वो बोल रहा है डेबिट साइड में हम सारे एक्सपेंसेस रिकॉर्ड कर देंगे उस पर्टिकुलर कंसाइनमेंट पे किए हुए, और क्रेडिट साइड में हम सब क्या कर देंगे, इनकम रिकॉर्ड कर देंगे। ओके, और जो भी लास्ट में बचेगा एक क्लोजिंग स्टॉक लिखने के बाद अपन प्रॉफिट अराइव कर लेंगे, इसी के बारे में लिखा हुआ है यहाँ पास। ये नॉमिनल कम पर्सनल अकाउंट है क्योंकि इसमें एक्सपेंसेस एंड इनकम भी आती है और कंसाइनी भी बहुत जगह आने वाला है उसका अकाउंट, इसीलिए इसको नॉमिनल कम पर्सनल अकाउंट बोलते हैं। बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव या एमसीक्यू में पूछ सकता है, क्या बोलेगा, consignment account which account, personal, real, nominal. 90% क्या लिख के आएंगे, नॉमिनल अकाउंट। ये कौन सा अकाउंट है जब generally nominal cum personal account. Okay, अब मैं इसके ऊपर की जर्नल एंट्री वगैरह सब आपको बताता हूं, तब उसके बाद आप अपन आगे चलेंगे। ओके, कहाँ हो तुम, ये देखो, मेरी मन की आंखों से देखना, मैं लिखने की कोशिश कर रहा हूं। जो ये आप देख रहे हो कंसाइनमेंट, ये सब इतना ही देखना, कंसाइनमेंट ही देखना बस। ओके, ये कंसाइनमेंट है। Consignment to goods sent on consignment क्या बन गई, एक एंट्री बन गई जब अपन गुड्स भेजते हैं। देखो इसका पूरा लॉजिक बताया गया है कि एक्चुअल ओनर का ट्रेडिंग अकाउंट होगा, ट्रेडिंग अकाउंट से कैसे वो जो परचेस किया है उसमें से कुछ गुड्स निकाल के क्रेडिट साइड में लिख के कंसाइनमेंट अकाउंट में गुड्स सेंट ऑन कंसाइनमेंट में भेजता है, गुड्स सेंट ऑन कंसाइनमेंट से कैसे कंसाइनमेंट अकाउंट में आता है। There is a whole complete story. Okay, so ऐसा नहीं है कि यहाँ बस कुछ जनरली ऐसे हो गया, लेकिन अपन we are not in a regular lecture. Okay, तब भी अपन बहुत डिटेल में घुसे हैं। रीजन क्या है, एक डर है उसको निकालने के लिए। ओके, तो आपको हिस्ट्री जानना है तो एक सेकंड लगेगा, मैं अब आपको बता ही देता हूँ। आ जाओ, क्यों रह जाए वो भी। सबसे पहले आप क्या करते हो, ये ट्रेडिंग अकाउंट से समझता हूँ। ओके, सबसे पहले आप गुड्स परचेस करते हो तो क्या एंट्री करते हो बोलो, purchase account debit to cash. तो ये क्या चला जाएगा, ये कैश आ गया। बाद में ये परचेस को कहाँ ट्रांसफर करते हो, ट्रेडिंग टू परचेसेस अकाउंट, परचेस को क्रेडिट, तो क्या आ जाएगा यहाँ पास, टू परचेसेस आता है। समझ में आ रहा? इसमें से कुछ गुड्स निकाल के आप क्या करते हो, to buy goods sent on consignment, या कि आप यहाँ पास क्या लिखोगे, एक गुड्स सेंट ऑन कंसाइनमेंट का भी अकाउंट बनता है, और एक क्या बनेगा आपका, ये बनता है कंसाइनमेंट अकाउंट। तो यहाँ पास आपका क्या आता है, to goods sent on consignment. तो ये goods sent on consignment में क्या आएगा, बाय कंसाइनमेंट, और यहाँ पास क्या आएगा आपका, टू ट्रेडिंग अकाउंट। तो यहाँ पास आपका क्या आने वाला है, by goods sent on consignment. This is the whole story. जैसे आपने यहाँ पर 100 रुपए का 1000 रुपए खरीदा, 100 रुपए का आपने particular goods sent on consignment account, goods sent on consignment account में फॉर एग्जांपल आपने पूरा का पूरा 900 का भेज दिया, 900 रुपए का यहाँ भेज दिया हमने। हाँ, consignment to Delhi, consignment to Pune, consignment to Kolhapur. तो इसमें यहाँ पास आएगा 90, 100, 50, 80। तो इसमें से कंसाइनमेंट टू दिल्ली वाला है, तो कंसाइनमेंट टू दिल्ली में गुड्स सेंट ऑन कंसाइनमेंट कितना आएगा, 90 आएगा। समझ में आ रहा है? दूसरा अकाउंट बनेगा goods consignment to Pune, तो यहाँ पर to goods sent on consignment क्या आएगा, 100। क्या ये कंसेप्ट समझ में आ रहा है? देखो एग्जाम में इसका कोई रेलेवेंस नहीं है, ये सिर्फ आपके बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए है कि आप डरो मत। ये सब कहां से आ रहा है, एक नॉर्मल एंट्रीज के थ्रू ही आ रहा है। समझ में आया क्या यहाँ क्या चल रहा था? दूर बैठे गांव में बच्चे को समझ में आ रहा है क्या चल रहा है? चले आगे, इसमें कोई कंफ्यूजन है? समझ में आ गया गुड्स सेंट ऑन कंसाइनमेंट का? ये बहुत बार क्वेश्चन में पूछने भी वाला है, prepare goods sent on consignment account, prepare consignment तो पूछने ही वाला है। ओके, कहां थे अब फर्स्ट एंट्री हो गई consignment to goods sent on consignment. Second entry क्या होगी, जो कंसाइनर एक्सपेंस कर रहा है इस पर्टिकुलर कंसाइनमेंट के लिए, एक बार यहीं पास बस एक्सपेंस रिकॉर्ड करेगा, वो हर जगह नहीं करेगा, कंसाइनमेंट टू बैंक करेगा। इस कंसाइनमेंट के लिए मैंने कितना एक्सपेंस किया, अब वो एक्सपेंस होगा सैलरी हो, ट्रांसपोर्ट हो, इंश्योरेंस हो, लोडिंग हो, वो कहां से आप लिखेगा, नरेशन में लिखेगा। मैंने बताया था building account debit to bank, किस चीज के लिए पेमेंट किया है, ब्रिक्स हो गया, सीमेंट हो गया, तो ये कहां लिखेंगे, नरेशन में लिखेंगे, हम ये नहीं लिखेंगे cement account debit to cash. Okay, तो बिल्डिंग अकाउंट, तो consignment account debit to cash oblique bank, कौन सा एक्सपेंस है? Consignment account debit to bank ही करना था, लेकिन हमने बोला एक काम कर, हमारे लिए ही एक्सपेंस हुआ है, हमको क्या करना चाहिए था, कंसाइनमेंट टू बैंक, जो कंसाइनी ने पेमेंट कर दिया। हमने बोला कंसाइनी में वहां तक नहीं आ रहा यार, तू मेरा अच्छा दोस्त है, एक काम कर तू पे कर दे। तो कैश और बैंक की जगह किसका नाम आ जाएगा, उस दोस्त का नाम आ जाएगा। वो दोस्त यहाँ पर कौन है, कंसाइनी। तो consignment account debit to bank ही होना था, लेकिन अभी क्या लिख रहे हैं, consignment account debit to consignee. Is this clear to you all? समझ में आ रहा है? इसलिए हमने लिखा consignment account debit to Chinmayi. Okay ठीक है, उस बैच में रहेगी चिन्मयी, रहेगी चिन्मयी, मत बुरा मत मानना, ठीक है। अब कंसाइनमेंट टू हमको देना था उसको कैश, लेकिन बोलेंगे देखो तेरे पास ऑलरेडी पैसे रखे हैं, काम कर, कंसाइनमेंट टू चिन्मयी। समझ में आ रहा है? करना था हमको बैंक की, लेकिन हमारे पास क्या नहीं है, हम बोल रहे हैं तू मेरे अकाउंट से पैसे ले ले। अभी यदि वो बेचेगा तो हमको एक्चुअल में क्या आना चाहिए था, bank account debit to consignment होना चाहिए था, उसके लिए सेल है, पैसे आ रहे हैं ना, bank account debit to consignment होना था, लेकिन हम यहाँ पर पैसे किसके पास है, हमारे बिहाफ में किसने रिसीव कर लिया, तो बैंक की जगह हम किसको डेबिट कर देंगे, कंसाइनी या चिन्मयी को, जो कंसाइनी है, तो consignee account debit to consignment. Inventories on consignment account, ये क्या है, क्लोजिंग स्टॉक बोलते हैं। यहां पर उसका नामकरण क्या है, यहां पर inventories on consignment account. Inventory आपको पता ही है, पूरे के पूरे CA Foundation में कहीं पास भी क्लोजिंग स्टॉक जैसा कोई भी कंसेप्ट नहीं है, हर जगह वर्ड क्या यूज किया जाता है, इन्वेंट्रीज या क्लोजिंग इन्वेंट्रीज। लास्ट में जो भी पैसा बचेगा उसको बोलते हैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में आता है। समझ में आ रही है क्या बातें? अब बात आती है सर आप मेरे को क्लोजिंग स्टॉक कैसे कैलकुलेट करते हैं। मैं एक क्लोजिंग स्टॉक का अपन एक सिंपल सा फॉर्मेट आपको दिखा रहा हूं। कैलकुलेशन ऑफ कंसाइनमेंट स्टॉक या इन्वेंट्रीज ऑन कंसाइनमेंट, हेडिंग डालने का है। Cost of unsold article at cost price, क्या बोला मैंने, Cost of unsold goods, unsold goods का क्या लिखना है यहाँ पर, कॉस्ट प्राइस लिखना है। उसके अंदर प्रोपोर्शनेट एक्सपेंस किसके किसके आएंगे, देखो एक्सपेंस तो हमने 5000 किया है पूरे कंसाइनमेंट में, लेकिन स्टॉक में कितना बचा है हमारे पास, लेकिन हमने 5000 एक्सपेंस किया था 400 आर्टिकल्स के लिए, लेकिन हमारे पास क्लोजिंग स्टॉक कितना है 40, तो 40 के लिए करते तो कितना एक्सपेंस होता, तो कितना आ रहा है 500। इसी तरह कंसाइनी का भी एक्सपेंस क्या होता है, प्रोपोर्शनेट लेते हैं, लेकिन वो मैं बताऊंगा इसमें से कौन सा एक्सपेंस, किसको किसको याद है कौन सा एक्सपेंस लिया जाता है। इसमें दो टाइप के एक्सपेंसेस होते हैं, एक होता है रेकरिंग एक्सपेंसेस और एक दूसरा होता है non recurring expenses. Recurring expenses को अपन और क्या बोलते हैं बच्चों, रेकरिंग एक्सपेंसेस को और क्या बोलते हैं हम, रेकरिंग एक्सपेंस को अपन पीरियोडिक एक्सपेंस भी बोलते हैं, पीरियड स्पेसिफिक एक्सपेंस बोलते हैं। ध्यान आ रहा है कुछ कि वो बार बार होने वाला है उस पर्टिकुलर, जैसे एजेंट के यहाँ का स्टाफ की सैलरी, कंप्यूटर ऑपरेटर की सैलरी, गोडाउन की सैलरी, शॉप की, गोडाउन की सैलरी नहीं, गोडाउन का रेंट, शॉप का rent, electricity bill, these are the recurring in nature, बार बार हो रहे हैं। इसका प्रोडक्ट से कोई लेना देना नहीं है, इसको तो ये अपने बिजनेस को रन करने के लिए हो रहा है। This is not will be called as product cost. अभी हम क्लोजिंग स्टॉक निकाल रहे हैं, लेमन लैंग्वेज में समझो, जो आज तक आप समझ रहे हो, अपन क्या निकाल रहे हैं, क्लोजिंग स्टॉक। क्या ये गुड्स ये क्लोजिंग स्टॉक के लिए स्पेसिफिकली किया गया है? नहीं, आपने अपने बिजनेस को रन करने के लिए किया गया है। अच्छा, फिर रेकरिंग टाइप के नेचर के एक्सपेंसेस को अपन यहाँ इंक्लूड नहीं करते, तो कौन से नेचर के एक्सपेंस को इंक्लूड करेंगे कंसाइनी के? Non recurring nature, permanent in nature, specific उस पर्टिकुलर, हर बार हर लेक्चर में ये माउस ही फंस जाता है, इस माउस को गोडाउन तक या शॉप तक लाने तक के लिए जो एक्सपेंस कंसाइनी ने किए, जैसे एंट्री सिटी के अंदर ऑक्ट्राई पे किया, अनलोडिंग पे किया, समझ में आ रहा है क्या? इसकी एक टाइप का शायद तक अनपैक्ड आया होगा, इसको पैकिंग किया, तो whatever the cost directly attach to, जो इसके ऊपर दोबारा नहीं होने वाले। क्या एक बार पैक कर दिया तो दोबारा पैक करोगे नेक्स्ट ईयर? क्या इसके अंदर एक बार एंट्री गेट अनलोड करवा दिया तो क्या काम करते हैं, नेक्स्ट ईयर आ गया, इसको फिर से लोड करते फिर से अनलोड करेंगे, ऐसा कुछ करने वाले हो क्या? नहीं। एक बार फिर से गवर्नमेंट का टैक्स पे करोगे क्या? नहीं। क्या ये बात समझ में आ रहा है? मतलब कौन सा है एकदम फिक्स्ड, इसके ऊपर इसके लिए जो नॉन रेकरिंग नेचर है वो सब हम इसके में इंक्लूड करेंगे। तो नॉन रेकरिंग यहाँ पास कितना था? 800। कितने के ऊपर लेकिन किया था? 400 के ऊपर, लेकिन 40 के ऊपर कितना होगा? 80 रुपीज। समझ में आ रहा है क्या? ये कैलकुलेशन निकला, ये पर यूनिट निकाल के आप मल्टीप्लाई करो, ये समझ लेना। अब इससे हमारा क्या निकल गया? Value of stock. एक यहाँ के लिए अपन एग्जांपल देखो, क्लियरिंग, क्लियरिंग मतलब जो भी एंट्री आ रहा है तो रोक लेते हैं एक सेकंड, कहां से आ रहा है? बोलते हैं गुजरात से आ रहा है। आपने एंट्री टैक्स पे किया क्या? नहीं, पे करो। क्या दोबारा फिर से गुजरात भेजोगे क्या मटेरियल? नहीं, एक बार एंट्री हो गई हो गई। ओके, सो क्लियरिंग एक्सपेंसेस जो है क्लीनिंग नहीं है, क्लियरिंग है, <laughs> ठीक है। सो ये एक बार होगा। नेक्स्ट है जो एडवर्टीजमेंट है, क्या उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के लिए अपन एडवर्टीजमेंट कर रहे हैं? नहीं, हमने अपने बिजनेस को प्रोडक्ट को सेल करने के लिए कर रहे हैं, उसमें एडवर्टीजमेंट करके इसके अंदर कुछ घुसने नहीं वाला, राइट? समझ में आ रहा है क्या? तो क्लियरिंग एक्सपेंसेस को काउंट करेंगे, कौन सा एक्सपेंस बोलेंगे इसको? Non recurring, and it will be include करेंगे।
बट ये कौन सा है? रेकरिंग है, इसको इंक्लूड नहीं करेंगे, ठीक है। यही चीज के बारे में हम आगे देखने वाले थे, जिसको अपन बोलते हैं recurring and non recurring in nature. So वो था ये आपकी स्क्रीन के सामने, जिसको बोला जाता है। बहुत सब चीजें लिखवा के आपको दी गई हुई हैं, आप लोग ने क्या पढ़ा है नहीं पढ़ा मेरे को ध्यान नहीं है, नहीं याद आ रहा, नहीं याद आ रहा, पुरपुर आते रहते हो बस। एक बार देखो तो सब। पीरियोडिक कॉस्ट या पीरियड कॉस्ट बोलते हैं, इग्नोर करना है, रेकरिंग इन नेचर रहता है, rent, electricity, salary, insurance of godown, this that, मैंने सब आपको बता दिया। Okay, internet and all, internet जाके घुस थोड़ी ना जाएगा बेचारे के अंदर, माउस के अंदर, चूहे के अंदर। नॉन रेकरिंग जो प्रोडक्ट कॉस्ट है इंक्लूड है, इंक्लूड किया जाएगा। नॉन रेकरिंग नेचर होता है transport, packing, insurance of goods in transit, एक ही बार गुड्स इन ट्रांजिट रहेगा ना, कि बार बार घुमाते रहोगे उसको, पूरे शहर में घुमा रहे हैं, नहीं ना, तो इसलिए बोला गया है। तो अभी तो स्टूडेंट इसी में कंफ्यूज हो जाता है कौन सा सर इंक्लूड करना है, तो लॉजिक समझो। इसीलिए बार बार मैं पूरी कोशिश करने की कोशिश कर रहा हूं, मत याद रखना रेकरिंग नॉन रेकरिंग। जो वन टाइम कॉस्ट है प्रोडक्ट के ऊपर वो इंक्लूड करेंगे, और जो बार बार रेगुलर होती रहती है उसको इंक्लूड नहीं करेंगे। नेक्स्ट आता है कि बहुत बार क्वेश्चन में बोलता है कंसाइनर्स एक्सपेंस और कंसाइनीज एक्सपेंस। अब आप बोलोगे सर कंसाइनी एक्सपेंस उसने तो बताया ही नहीं कि कौन सा रेकरिंग है कौन सा नॉन रेकरिंग है। तो एक काम करने का है, हमेशा जो कंसाइनर का रहता है तो पहले भी हम मानते थे कि वो नॉन रेकरिंग नेचर रहता है, वन टाइम प्रोडक्ट कॉस्ट रहता है, और जो कंसाइनी का एक्सपेंस बस बोल दिया है और कुछ भी डिटेल नहीं लिख रहा है उसको अपन बोलेंगे रेकरिंग इन नेचर, एंड उसको हम क्लोजिंग स्टॉक के वैल्यूएशन से इग्नोर कर देंगे। ध्यान रहेगा, in the absence of in detailed information. अब goods invoiced at above cost, यदि कॉस्ट के ऊपर यदि आपको भेज रहे हो, गुड्स इनवॉइस्ड अबव कॉस्ट मतलब जो कॉस्ट है उसके ऊपर एक प्राइस लिख के, या एमआरपी पे या कि उसके ऊपर की एक स्पेसिफिक कॉस्ट लिख के भेज रहे हो, किसको? कंसाइनी को, एजेंट को। उस केस में जिसको अपन अभी बात कर रहे थे क्या, प्रोफॉर्मा इनवॉइस में भेज रहे हैं, एस्टिमेटेड अमाउंट में भेज रहे हैं, उस केस में हमारा एक टर्म जनरेट होता है, वर्ड आता है लोडिंग का। तब उसमें किसका इजाद होता है? लोडिंग का। प्रोफार्मा इनवॉइस क्या होता है? Is made out of value higher than the cost and the entries in the books of the consignor are made out of that basis. उसमें थोड़ी सी एक चेंजेस आता है, जितना भी लोडिंग रहता है ये सब कौन मेंटेन कर रहा है बताओ? कंसाइनर। कौन मेंटेन कर रहा है? कंसाइनर। क्या कंसाइनर को मार्जिन पता नहीं है? पता है। कंसाइनर क्योंकि ओनर है, उसी ने कॉस्ट भी लिखा, उसके ऊपर प्रॉफिट भी ऐड किया, इनवॉइस बनाया और भेजा, उसको पता है। तो वो क्या करता है, जब जिस इनवॉइस में भेजा तो उसमें हम लिखते हैं goods sent on consignment to consignment, वैसे ही चलता है। लेकिन एक और एंट्री कर दिया जाता है, एक और एंट्री की जाती है, उसको क्या बोलते हैं अपन, कहां से दिखाऊं, हाँ यहां था, अब ये अमाउंट था कितने का, 20% ऑन कॉस्ट लगा है। इस टॉपिक में एक चीज और कंसेप्ट पूरा ठूस ठूस के आने वाली है। मैंने पहले भी बहुत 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 बार बोला है कि पूरे चैप्टर में ऐसे बहुत सारे चैप्टर्स हैं हमारे अकाउंट्स में जिसमें 20% ऑन कॉस्ट मीन्स होता है 16.667% ऑफ सेल। 25% ऑफ कॉस्ट का मतलब होता है 20% ऑन सेल। ये आज रिवीजन लेक्चर है, ये कूट कूट के पढ़ा पढ़ा के मैं थक चुका हूँ, राइट। ये कंसेप्ट तो आपको लॉजिक भी पता है हर प्रकार से, मेरे किसी भी स्टूडेंट को इस कंसेप्ट में प्रॉब्लम तो बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, राइट। और ये आपके पूरे सीए करियर में लगता रहेगा, लोग परेशान रहेंगे, लेकिन आपको 1/5 of cost, 1/6 on sale, so 6 आपने बढ़ा दिया। कोई डाउट है क्या इसमें? समझ में आ रहा है? 1/3 of cost, 1/4 of sale price. ये जिसको समझ में आ रहा है कंसेप्ट, आप सबको बहुत बार पढ़ा है, ध्यान आ रहा है कुछ? हाँ, कुछ कुछ। सो इसके बारे में ध्यान रखना बच्चों, मैंने इसका पूरा सीरीज लिख के दिया है, कहीं ना कहीं फिर से एक बार दिख जाएगा, कोई बड़ी बात हाँ। इन्वेंट्रीज में है, मतलब ऐसा कोई टॉपिक नहीं, बहुत सारे टॉपिक्स में अपन ने लिखा हुआ है क्योंकि हर जगह लगता है वो। हाँ, हम बात कर रहे थे लोडिंग की, तो उसने बोला है 20% on cost of 500 articles. So just क्या होने वाला है, consignment to goods sent on consignment, ये किसमें रहेगा, प्रोफॉर्मा इनवॉइस में रहेगा, लेकिन एक रिवर्स एंट्री करते हैं, फिर से वही एंट्री को रिवर्स कर रहे हैं। देखो goods sent on consignment account debit to consignment, और ब्रैकेट में लिखते हैं क्या, लोडिंग। मतलब एक बार 60,000 से डेबिट हो रहा है, 10,000 से क्रेडिट हो रहा है, नेट डेबिट कितने से हुआ है, 50,000 से। It will become what, cost. हम कर रहे हैं कॉस्ट में ही, लेकिन बस जब हम सामने वाली पार्टी को, एजेंट को मिलेगा तो उसको कितने में मिलने वाला है, बस दिखेगा 60,000। ये कौन बना रहा है, ओनर खुद बना रहा है ये अकाउंट पूरा का पूरा। डन। अब एक और होता है इसी तरह जो कंसाइनमेंट स्टॉक होता है उसको भी हम किस में मेंटेन करते हैं, इनवॉइस प्राइस या प्रोफार्मा इनवॉइस में मेंटेन करते हैं, क्योंकि ये स्टॉक कौन देने वाला है बताओ, कंसाइनी। कंसाइनी बोलता है देखो ये क्लोजिंग स्टॉक है, हम बोलते हैं ठीक है तूने भेज दिया ना कंसाइनमेंट, कंसाइनी का क्लोजिंग स्टॉक, बाकी मैं देख लूंगा, कैलकुलेशन भेज दिया ना। उसको क्या लग रहा है कंसाइनी को, क्लोजिंग स्टॉक कितने का है, 6,800 का है, लेकिन हमको पता है कि उसका वैल्यू 6,800 नहीं है, उसके अंदर क्या छुपा हुआ है, प्रॉफिट। तो हम प्रॉफिट को चेंज करते हैं तो हम क्या लिखते हैं, टू स्टॉक रिजर्व, जिसको अपन बोलते हैं लोडिंग ऑन क्लोजिंग स्टॉक, और उसको भी अपन कैलकुलेट कर लेते हैं। समझ में आ रही है बातें, कैसे कर लेते हैं, ध्यान रखना। जब भी हम हमने ये लोडिंग निकाल लिया, वैल्यूएशन ऑफ क्लोजिंग स्टॉक। अब ये क्या आ रहा है, invoice price of 50 articles at rupees 120, 6000 rupees का क्या है बताओ। इनवॉइस प्राइस में जो हमने गुड्स कंसाइंड किया था, प्रोपोर्शनेट एक्सपेंस कंसाइनर और कंसाइनी के ये दोनों ऐड कर दिए, ये क्या निकल के आ गया, ये क्या निकल के आया है, क्लोजिंग स्टॉक या कंसाइनमेंट स्टॉक अकाउंट। गुड्स जो कहाँ है, कंसाइनी के पास है। लेकिन क्या बताऊं, 6800 के ऊपर हमने कोई परसेंटेज लगाएंगे क्या? नहीं। हमारा किसके अंदर प्रॉफिट मार्जिन है, सिर्फ 6000 के अंदर। 500 एंड 300 के अंदर ये तो एक्सपेंस है, इसके अंदर कोई भी मार्जिन नहीं है। तो हम लोडिंग जो कैलकुलेट करते हैं तो ध्यान रखो किसके ऊपर होगा, 6000 that is invoice price, उसके ऊपर होगा। कभी भी 6800 के ऊपर कोई भी कैलकुलेशन नहीं करना है। जो जो मिस्टेक आप कर सकते हो वो मैं याद दिला रहा हूं आपको। डन। तो उसने 16.667% 1000 रुपीज निकाल लिया, किसके ऊपर, 6000 के ऊपर। समझ में आ रहा है? सो this way एक ये भी एक कंसेप्ट आपका कवर हो रहा है। ओके, अब आता है बहुत सारे कमीशंस वगैरह भी हैं, उसके बारे में भी अपन पढ़ेंगे और उससे क्या इंपैक्ट होगा। Okay, normal loss and abnormal loss भी एक बार इसको मेन पढ़ो आप। So in case of del credit commission, यदि कोई भी डेल क्रेडिट कमीशन नहीं दिया जाए, जो तो अभी तक हो रहा था, जो अभी तक हमने क्वेश्चन देखा होगा आपने, तो उसमें क्या रहेगा, एक रहेगा कंसाइनमेंट जहां डेल क्रेडिट कमीशन नहीं दिया गया है। ओके, सो वहां पर क्या रहेगा, कैश सेल भी रहेगी और क्रेडिट सेल भी रहेगा। ओके, जिसका पैसा नहीं आया है उसको क्या बोलेंगे अपन, क्रेडिट सेल रहेगा, कंसाइनी ही लिखे जाएगा यहां पर क्या, कंसाइनी। बट क्या हो गया, ऑर्डिनरी में बाय कंसाइनी एक कैश आएगा और बाय कंसाइनमेंट ट्रेड रिसीवेबल करके आएगा जो क्रेडिट सेल रहेगा, एक टाइप का ये अलग से दिखा रहा है, ठीक है। सो यहां पास क्या रहेगा, दोनों टाइप का रहेगा। कंसाइनमेंट का ट्रेड रिसीवेबल है, मतलब किसका ट्रेड रिसीवेबल एग्जैक्टली, ओनर का ट्रेड रिसीवेबल है। आया तो ओनर को मिल जाएगा और नहीं आया तो ओनर को नहीं मिलेगा। और इन केस बैड डेट्स हो गए तो who has to bear, owner has to bear. In case लेकिन डेल क्रेडिट कमीशन यदि मिल रहा है उस केस में जो बैड डेट्स का रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो किसके पास रहती है, कंसाइनी। हम बोलते हैं कंसाइनी, ये कुछ हम अलग से कंसाइनमेंट ट्रेड रिसीवेबल नहीं बनाएंगे, ये पैसा मेरे को चाहिए मतलब चाहिए। बैड डेट्स होगा तो तुम देखना और नहीं होगा तो तुम देखना। मेरे को पैसा कितना चाहिए, पूरे के पूरे 1000 रुपए अब भी के अब भी दे दो और तुम रिसीव करते रहना आराम से।
समझ में आ रही है बातें? ये हम किससे रिकवर करते हैं? पूरा का पूरा डेल क्रेडिट कमीशन, मतलब ये एक्स्ट्रा कमीशन रहता है to secure our bad debts. कौन? कंसाइनर दे रहा है एक्स्ट्रा। ओके, सो एक नया अकाउंट आपके सामने आ गया है, उसका नाम क्या है? Consignment trade receivable account. कब होता है? जब ऑर्डिनरी कमीशन दिया जाता है। नेक्स्ट आते हैं normal loss and abnormal loss. उसके पहले हम सब कमीशन वाला पार्ट देखें क्या? Commission, types of commission. एक ऑर्डिनरी कमीशन होता है जो simply denotes ordinary commission is a fixed percentage of gross sale proceed. Credit sale है नहीं है, कोई हमको कोई कंपैरिजन नहीं है। नेक्स्ट आता है डेल क्रेडिट कमीशन। इसमें हमें इसमें क्या रहता है, एक हमको अलग से क्या करना पड़ता है बच्चों, जो बैड डेट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी वो किसके पास चली जाती है? कंसाइनी के पास चली जाती है। हमको पूरा का पूरा पैसा मिलता है, लेकिन हम यहाँ पर दो कमीशन देते हैं, एक ऑर्डिनरी कमीशन भी देते हैं और डेल क्रेडिट कमीशन भी देते हैं। Increase the sale and to encourage the consignee to make credit sale. कि क्रेडिट सेल जितना आप करोगे, तो जनरली बहुत बार डेल क्रेडिट कमीशन किस अमाउंट के ऊपर दिया जाएगा? जितना आपने क्रेडिट सेल किया है। तो ये क्वेश्चन पूरा डिपेंड करेगा। क्वेश्चन बोलेगा पूरी सेल के ऊपर डेल क्रेडिट कमीशन दे दो, हम पूरी सेल के ऊपर दे देंगे। क्वेश्चन ने बोला है सिर्फ क्रेडिट सेल के ऊपर दो, तो हम किसके ऊपर देंगे? क्रेडिट सेल के ऊपर देंगे। समझ में आ रही बात है? तो the consignor provides an additional commission generally known as del credit commission. Definitely आप होते तो आप क्या करते? बोलेंगे जितना तुम क्रेडिट सेल करोगे हम उसके ऊपर और क्या दे देंगे तुमको? Del credit commission. तो कंसाइनी बार बार क्या करेगा? क्रेडिट सेल करने की कोशिश करेगा। क्रेडिट सेल करेगा तो बैड डेट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसके पास है? कंसाइनी के पास है। और जब भी आप लाइफ में क्रेडिट सेल करते हो आपकी सेल क्या हो जाती है? इंक्रीज हो जाती है। मैं भी बोल दूं एक काम करो, सब लोग आ जाओ, जब मन करे तो पैसे दे देना, क्लास भर जाएगी, ठीक है। So protection to the consignor against the bad debts, and bad debt is no more the loss of consignor. उस केस में हम बैड डेट्स को रिकॉर्ड भी नहीं करेंगे, कहां? कंसाइनमेंट अकाउंट में। लेकिन जब सिर्फ ओनली हम क्या देते हैं? ऑर्डिनरी कमीशन, उस केस में हम बैड डेट्स को अपने बुक्स में रिकॉर्ड करना पड़ता है एज ना एक्सपेंस एंड लॉसेस। अब आता है ओवरराइडिंग कमीशन। हमने बोला है extra commission allowed to the consignor by the to the consignee to promote the sale at higher price. बोलते हैं एक काम करो, हमने आपको 50 रुपए में भेजा है, हमने बोला है 80 रुपए तक में भेज सेल कर दो, और हमने कितना लिख के रखा है? 100 रुपीज MRP लिख के रखा है। तो हमने बोला है आपको 80 रुपीज में सेल करोगे तो आपको क्या मिलेगा? Ordinary commission. लेकिन आपने उसको 100 रुपीज में सेल कर दिया, तो जो एक्स्ट्रा 220 रुपीज आपने सेल किया उसके ऊपर हम आपको क्या देंगे? Overriding commission. फिर से ओवरराइडिंग कमीशन के ऊपर क्वेश्चन बोलता है ओवरराइडिंग कमीशन पूरी सेल के ऊपर दे दो, हम पूरी सेल पे दे देंगे। उसने बोला है जितना एग्जैक्ट हायर अमाउंट में सेल किया, जैसे उसने 90 रुपीज में सेल कर दिया, 80 रुपीज में हमने बोला था, आप समझ रहे हो ना क्यों कर पा रहा है वो 90 रुपीज में, क्योंकि एमआरपी कितना डला हुआ है 100 रुपीज, तो मैक्सिमम कितने अमाउंट में वो सेल कर सकता है वैसे भी 100 रुपीज में। हमने क्या बोला है, जनरली सबको 20% डिस्काउंट दे दो, 80 रुपीज में बेचना है आपको, और उसने बेच कितने में दिया है 90 या 100। तो जितना भी एक्स्ट्रा अमाउंट है उसके ऊपर आप होते तो क्या देते, जो भी एक्स्ट्रा अमाउंट में सेल किया है extra over the price which we have given to them, उस अमाउंट के ऊपर क्या देंगे अपन, ओवरराइडिंग कमीशन। तो वहां पर आपको बार बार लिखना पड़ेगा commission, ordinary, del credit and overriding commission. जैसे इन तीन कमीशन का इजाद होता है तो आपको तीन टाइप के कैलकुलेशन इन्वॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। डेफिनेटली कैलकुलेशन करना पड़ेगा तब तो आएगा। Return of goods from consignee में क्या होगा, जस्ट रिवर्स एंट्री हो जाएगी, you not to worry about that. ये देखो मैंने बना के दिखाया है। जब नॉर्मल कमीशन दे रहे हैं कंसाइनमेंट में क्या आएगा, ऑर्डिनरी कमीशन, और साथ में क्या आने वाला है, बैड डेट्स इन्वॉल्व होगा यहाँ पास इन केस हो रहा है तो। लेकिन जब हमने डेल क्रेडिट कमीशन दे दिया है तब क्रेडिट सेल करे कैश सेल करे हमसे मतलब नहीं है, जो भी क्रेडिट सेल के ऊपर बैड डेट्स भी होगा तो भी हो भी रहा है तो भी हम यहाँ पर रिकॉर्ड नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ पर कमीशन दो टाइप का दिया जाएगा, कौन कौन से, ordinary plus del credit commission. चलो ये भी हो गया। अभी कंसेप्ट में और क्या बचा है, वहां पास एक वो बचा हुआ है in the books of consignee का भी कंसेप्ट है, वो भी देखेंगे हम। एडवांस पेमेंट का हो चुका है ऑलरेडी, हमने देखा है। मैं आपको ये ओवरऑल दिखा रहा हूं कि आपके कौन कौन से कंसेप्ट बचे हुए हैं। इसके आगे सिर्फ क्वेश्चन है, सिर्फ अभी हमारा बचा है दो चीज, एक in the books of consignee, इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में छोड़ दिया कि कैसे चल रहा है। लेकिन कंसाइनर भी कंसाइनी का अकाउंट बनाता है, एक कंसाइनमेंट अकाउंट बनाता है, एक कंसाइनी अकाउंट बनाता है, उसके बारे में मैं डिस्कस करूंगा आपसे। अब आते हैं normal loss and abnormal loss के ऊपर, बहुत अच्छा कंसेप्ट है, इसको पहले आप थोड़ा सा देखो। सो यहाँ पास क्या क्या रहेगा, जैसे मैंने अब भी जस्ट आपको बता रहा था, नॉर्मल लॉस के केस में ये नॉर्मली होगा बिजनेस में, उसको अपन इग्नोर नहीं कर सकते, that is the part and parcel of business. तो बिजनेस के ही एक टाइप का ये एक्सपेंस होगा, कुछ भी रिकॉर्ड नहीं करोगे ऑटोमेटिकली वो लॉस जो है नॉर्मल लॉस है वो कहाँ आ जाएगा, हमारे नेट प्रॉफिट से या प्रॉफिट जो आ रहा है उसमें से एडजस्ट होके आ जाएगा। अब ये जनरली नॉर्मल लॉस किस टाइप के लॉस होते हैं, कॉटन। कॉटन जब फ्रेश फ्रेश निकलेगा थोड़ा सा वो क्या रहेगा, वेट रहेगा, उसको क्लीन किया गया, कुछ किया गया, वो ट्रांसपोर्ट में क्या होगा, ट्रेवल करेगा, हवा लगेगी, या तो वो सूख जाएगा तो क्या हो जाएगा, उसका वेट थोड़ा कम हो जाएगा, या कि बारिश हो रही होगी रास्ते में थोड़ा सा वेट हो जाएगा, या कि एटमॉस्फेयर वैसा है तो उसका वेट बढ़ जाएगा। तो normal loss and normal gain उसको अपन रिकॉर्ड नहीं करते।
ओके, पेट्रोल का टैंकर है, आ रहा था, उसको फिलिंग एंड अनफिलिंग करते वक्त क्या होता है, एक नॉर्मल एवोपरेट हो जाता है। ओके, सो वो नॉर्मल लॉस है, उसको अपन काउंट नहीं करेंगे। 100 लीटर आ रहा था, आया कितना, 99 लीटर पहुंचा यहाँ पास, that will be automatically adjusted. वो कैसे होगा वो देख लेंगे। अभी एक मूवी का सीन चल रहा था, पेट्रोल का टैंकर आ रहा था, हीरो आया, कट मारा अपने विलन को, कार को, और वो जाके टैंकर के अंदर घुस गया, ब्लास्ट हो गया और पूरा फट गया टैंकर। तो ये क्या हो गया हमारा एबनॉर्मल लॉस। ये लॉस क्या कंसाइनी के कारण हुआ है क्या? नहीं। क्या वो कंसाइनी को ये लॉस रिकॉर्ड करके बोले ए तू बेकार है भग यहां से, ऐसे बोलना चाहिए क्या? नहीं। इसलिए हम इसको इस टाइप से रिकॉर्ड करते हैं, ध्यान आना मैचिंग कंसेप्ट के बारे में, इस टाइप से रिकॉर्ड करते हैं कि हमने जब भेजा गुड्स को तो तब तो हम लिखेंगे गुड्स सेंट ऑन कंसाइनमेंट, ये गुड्स जाएगा, कितने का गया, 1 लाख का, लेकिन उसमें से 10,000 का यदि लॉस हो गया तो हम बोलते हैं एक काम करते हैं, ये आपके कारण नहीं हुआ, एबनॉर्मल हुआ, ये नहीं होता तो आपका बिजनेस तो नॉर्मल चल रहा था। सो हम एक काम करते हैं, ये मान लेते हैं ये आपको भेजा ही नहीं हमने, और हम इस कंसाइनमेंट से इसको बाहर निकालते हैं। बाहर निकालने के लिए क्या, अंदर लाने के लिए क्या किया था, डेबिट साइड में, बाहर निकालने के लिए क्रेडिट साइड में। अब बाय लॉस इन ट्रांजिट, अब ये लॉस किसका है बताओ एग्जैक्टली, कंसाइनर का है। कंसाइनर का खुद का एक पीएनएल अकाउंट बनता है, ट्रेडिंग पीएनएल अभी भी वो बनाएगा भाई, ऐसा थोड़ी ना बंद कर देगा बिजनेस अपना, ठीक है। ये लॉस इन ट्रांजिट कहां जाने वाला है, उसके पीएनएल अकाउंट में जाएगा। क्या ये बात क्लियर हो रही है? ओके, यहां से निकाल दिया जाएगा। क्या ये बताओ 1 लाख का गुड्स भेजा? नहीं, हम क्या मानेंगे, सिर्फ 90,000 का ही गुड्स हमने भेजा है। समझ में आ रही बातें? अब हम उसके अकॉर्डिंगली ये किस केस में करते हैं, एबनॉर्मल लॉस के केस में। क्या किसी को किसी प्रकार कोई कंफ्यूजन, इसके अलावा कोई भी एडजस्टमेंट नहीं। अब आप बात करोगे सर इसमें से कुछ इंश्योरेंस आ जाए, अब देखो मैं उसका भी आपको सॉल्यूशन दे रहा हूं, इंश्योरेंस भी आ जाए तो इंश्योरेंस का एक्सपेंस यहाँ ऐड होता है, मैं मानता हूं, लेकिन वो दो गुड्स के लिए होता है, एक जो लॉस्ट हो गया उसके लिए भी रहता है, जो लॉस्ट नहीं हुआ उसके लिए भी रहता है। That is a part parcel of the expenses. जो सबसे पहले आते हैं इंश्योरेंस के बारे में बाद में आते हैं। लॉस इन ट्रांजिट का जो ये 10,000 का अमाउंट है, इसको कैलकुलेट करने का एक तरीका होता है। ये मैंने सिंप्लीफाइड तरीका दिखाया है जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ क्या इंकॉर्पोरेटेड है, कॉस्ट। इसके अंदर और क्या इंकॉर्पोरेट होने वाला है, जो अब कंसाइनर ने लोडिंग करवाया, लोडिंग के चार्जेस, तो मतलब कंसाइनर के जनरली सभी टाइप के एक्सपेंसेस इसके अंदर क्या हो जाते हैं, इंकॉर्पोरेट हो जाते हैं। तो इसके अंदर दो कॉस्ट आती है, एक कौन सी, गुड्स की कॉस्ट और कंसाइनर की कॉस्ट। कंसाइनर ने जो एक्सपेंस किया उस गुड्स के ऊपर, उन दोनों को मिला के ये जो क्या बनेगा, लॉस इन ट्रांजिट का अमाउंट आएगा। क्या ये बात समझ में पकड़ पा रहे हो? ठीक है। अब फॉर एग्जाम्पल ये कितना हो गया है, टोटल हो गया है 11,000 रुपीज। ये 11,000 हमारा लॉस हुआ। अब इंश्योरेंस कंपनी ने कुछ दे दे या ना दे, मेरा ओपिनियन, दो टाइप के ओपिनियन चलते हैं। यहाँ पास आप क्या कर सकते हो, इंश्योरेंस को रिकॉर्ड कर सकते हो। तो क्या होगा, फॉर एग्जाम्पल उसमें से 9,000 दे दिया तो 9,000 क्या कर देंगे, पैसे आ गए तो क्या लिखोगे, बाय बैंक लिख दोगे, ब्रैकेट में इंश्योरेंस एंड ऑल लिख सकते हो। इंश्योरेंस क्लेम बस मिल गया है, कंफर्म हो गया तो इंश्योरेंस क्लेम लिख सकते हो। दूसरा तरीका है, ये इंश्योरेंस का जो है यहां पास से गुड्स को निकाल दो, जो भी इंश्योरेंस वगैरह का एडजस्टमेंट है कहां करेगा कंसाइनर, अपने पीएनएल अकाउंट में करता बैठेगा। समझ में आ रहा है क्या? यहां से हमने क्या ट्रीटमेंट किया, हमको ये गुड्स मिला ही नहीं, हमने भेजा ही नहीं, कंसाइनी को मिलेगा भी नहीं, हमने भेजा ही कितना है, नेट अमाउंट। ठीक है, तो there are two way to treat this, दोनों में इंपैक्ट क्या होने वाला है, नलीफाइड होने वाला है, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन कहां गड़बड़ हो जाता है, कुछ कुछ क्वेश्चंस में एग्जामिनर ने क्या किया, एबनॉर्मल गेन दिया हुआ है, तो क्या बोलता है कंसाइनमेंट, समझना बात को, एबनॉर्मल गेन, एबनॉर्मल बोल रहा हूं, इंश्योरेंस क्लेम और ये सब चीजें होने के कारण क्या हो जाता है उसको एबनॉर्मल गेन, जो कि प्रैक्टिकल नहीं है। ऐसा rare of the rare case में होता है, इनकेस आप इंश्योरेंस कंपनी के साथ फ्रॉड कर रहे हो। अरे आप इंश्योरेंस कंपनी को बोलोगे मेरे को 11,000 का लॉस हुआ है, क्या 15,000 आपको भेजेंगे? आपने जबरदस्ती दिखाया 11,000 का लॉस है, आपने भेजा है 20,000 का लॉस है, तो आप फ्रॉड कर रहे हो और आपको उसमें से कितना मिल गया 15,000, तो आप रिकॉर्ड करोगे क्या बुक्स में? कुछ भी बोलना है क्या? कैसे होगा आपको एबनॉर्मल गेन? अब इंश्योरेंस कंपनी, आप बोलोगे वो जो है सेमी डैमेज था, इंश्योरेंस कंपनी ने पूरा रिफंड कर दिया, ऐसा नहीं होता है। इंश्योरेंस कंपनी बोलती है कि अभी उसकी सैल्वेज वैल्यू क्या है, गॉट my point? तो वो एबनॉर्मल गेन यहां पर होना थोड़ा सा पॉसिबल नहीं है। आप फ्रॉड कर रहे हो तो फ्रॉड आप बुक्स में रिकॉर्ड नहीं करने वाले हो, गॉट my point? सो वो कुछ क्वेश्चंस में दिया गया है, तो आप उस केस में बोलेंगे ये जो एबनॉर्मल गेन हुआ है इंश्योरेंस क्लेम से, जो एक्स्ट्रा पैसा आ गया है 12,000, इससे किस, यदि ये एक्सीडेंट इस कंसाइनमेंट में नहीं होता तो नहीं हमको बेनिफिट होता, तो हम इस प्रॉफिट को, एबनॉर्मल गेन को यहाँ रिकॉर्ड करेंगे। That is a myth, फालतू की बकवास है। समझ में आ रही है बातें, लॉजिक क्लियर हो रहा है? अपन नॉर्मल लेक्चर में नहीं है, वापस आते हैं। तो लॉस इन ट्रांजिट के अंदर दो चीजें आएंगी, अपन आगे देख लेते हैं। मैं यहीं के एक छोटे से एग्जांपल से, 100 स्विंग मशीन थी, कॉस्टिंग 2500 ईच थी, कंसाइनमेंट में सेंड किया गया था एंड 10,000 स्पेंड किया गया था। कितने मशीन के लिए? 1000 मशीन के लिए। And 20 machine are damage beyond the repair, अभी उसका रिपेयर भी नहीं हो सकता। तो हमको एबनॉर्मल लॉस निकालना है। सबसे पहले इसके अंदर क्या आएगा, 2500 रुपीज फॉर ईच मशीन, तो 20 मशीन्स के ऊपर 2500, तो ये 50,000 तो कॉस्ट हो गई। इसके ऊपर हमने एक्सपेंस कितना किया गया है, 10,000 हमने एक्सपेंस किया हुआ है, लेकिन कितने मशीन्स के लिए, 1000 मशीन्स के लिए, तो 20 मशीन्स के लिए कितना होगा, that is 200 rupees. तो टोटल आपका 50,200 will become what, गुड्स लॉस इन ट्रांजिट या एबनॉर्मल लॉस, दोनों शब्दों में कुछ भी लिख के खत्म कर सकते हो, right? Do you agree with this? So अब बात आती है क्लेम की या नेट लॉस की। अब देखो क्वेश्चन यहाँ पास आप ना इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल में दोनों चीज पा जाओगे। अभी यहाँ पूरे के पूरे कंसेप्ट में खुद लिख रहा है कंसाइनमेंट से इसको गेट आउट करो एबनॉर्मल लॉस को। देखो कैसे, the amount should be credited to the consignment account, debited to the PNL account. तो आपके कंसाइनमेंट में क्या आएगा मालूम है? PNL account debit to consignment. किसको किसको ये बात समझ में आई? क्या आना चाहिए? कंसाइनमेंट अकाउंट है यहाँ पास, तो यहाँ क्या लिखना चाहिए? बाय पीएनएल, और जितना पूरा निकाल देना चाहिए। ब्रैकेट में लिखो ना एबनॉर्मल लॉस, हमने कब मना किया है? ये कौन बोल रहा है? ये खुद बोल रहा है कंसेप्ट अभी। डेबिटेड टू पीएनएल। अब पीएनएल अकाउंट में जाएगा तो क्या लिखा जाएगा पीएनएल अकाउंट में? टू कंसाइनमेंट टू दिल्ली, जो भी अमाउंट है एबनॉर्मल लॉस का आ जाएगा। क्या ये बात समझ में आ रही है? सो हमें कंसाइनमेंट अकाउंट में क्या करना है? क्रेडिट एंड डेबिट कहां करना है? पीएनएल अकाउंट में। If any amount से 40,000 receive from the insurer, insurance company से कुछ पैसे आ गए, इंश्योरेंस कंपनी से कुछ पैसे आ गए हैं हमको, so then debited to the PNL account will only be 10,200। तो क्या बोल रहा है? क्या कंसाइनमेंट अकाउंट में कुछ करने के लिए बोला क्या उसने? तो पीएनएल अकाउंट में कितना डेबिट होगा? 10,200। इन केस स्टिल आप बोल रहे हो कि इंश्योरेंस कंपनी से आ गए और आपको यहां पास कंसाइनमेंट में कुछ करना भी है, तो देखो ये कंसाइनमेंट है, आप क्या कर सकते हो? बाय इंश्योरेंस क्लेम या बैंक जो भी लिखो 40,000 और बाय पीएनएल लिखोगे तब भी अमाउंट आपका मैक्सिमम पहले भी 50,200 था और अभी 10,200 ही लिखोगे, तो total amount never will become more than 50,200 rupees. आपको ये भी करना है ना, by insurance company by bank, ultimately आपका कंसाइनमेंट अकाउंट डेबिट कितने से होने वाला है? 50,200 से डेबिट होने वाला है, जितना भी ट्रांजिट में आपका लॉस हुआ है। चाहे एबनॉर्मल लॉस लिख के बाहर कर दो, चाहे पीएनएल लिख के बाहर कर दो, चाहे आप कुछ भी करो, इंश्योरेंस का कोई खास रोल यहां पास होता नहीं है, ठीक है। 40,000 will be has been debited to the bank account but credited to the consignment account will still be 50,200। 40,000 will be debited to the bank account. वो आगे सब ज्ञान लिख रहा है। Students shall note that the abnormal loss is valued just like an inventories in hand. बिल्कुल उसी तरह करते हैं जब तक वो एक्सपेंस कर रहा है कंसाइनर। अच्छा, कुछ कंसाइनी के पास आने के बाद या कुछ कंसाइनी ने एक्सपेंस कर दिया और लिखा हुआ है क्वेश्चन में चीख चीख के कि कुछ कंसाइनी ने एक्सपेंस किया, तो क्या इंक्लूड नहीं करोगे? करोगे एबनॉर्मल लॉस कैलकुलेट करते वक्त। क्वेश्चन आपको कुछ भी घुमा के बोल सकता है, Okay, student should be careful while valuing the goods lost in transit and goods lost in consignee's godown. जब कंसाइन इन ट्रांजिट लॉस होता है तो सिर्फ और सिर्फ किसका एक्सपेंस इंक्लूड किया जाता है, कंसाइनर का। लेकिन इन कंसाइनी के गोडाउन में लॉस होता है तो कंसाइनर का भी इंक्लूड करते हैं और कंसाइनी का भी इंक्लूड करते हैं एबनॉर्मल लॉस कैलकुलेट करते वक्त। इसमें कोई रॉकेट साइंस है नहीं। लेकिन जब ये दोनों चीजें हो जाती हैं तो आपको ध्यान कहां रखना पड़ता है, जब कंसाइनमेंट स्टॉक, क्लोजिंग स्टॉक जब कैलकुलेट करते हो तब उस वक्त आपको ध्यान रखना पड़ता है जो प्रोपोर्शनेट एक्सपेंस आप जब कैलकुलेट करोगे उस वक्त आपको कौन से फिगर्स लेने हैं। समझ में आ रही है बातें? ये देखो लिखा है further for the purpose of valuation of inventory in hand. कब? जब आप वैल्यूएशन करोगे इन हैंड का, it should be noted that while the normal loss will be considered as part and the cost of the remaining goods, whereas abnormal loss is ignored. In the example given, 10,000 kg apple है, यही देखो लास्ट पॉइंट यही है, ध्यान से अच्छे से सुनो। Sent है 10 different trucks में, out of which one truck met with an accident, 500 kg apples destroyed. In such case the cost of remaining apple will be computed as follows. <clears throat> Total apples कितने शिफ्ट हुए थे? 10,000। लॉस कितने हो गए? 500। रिमेनिंग एप्पल कितना है? 9,500। आपको ऐसे ही ट्रीट करना है कि आपके पास एप्पल ही कितने थे? 9,500। ओके, सब इग्नोर करते जाएंगे, देखते जाना कैसे। 3,40,000 था, 34 rupees per kg including freight. 17,000 loss हो गया, 34 rupees per kg including freight. अब ये इंक्लूडिंग फ्रेट लाया कैसे 34 रुपीज? आप ये देखो पहले, इसके अंदर कुछ लिखा है क्या? कुछ तो लिखा होगा ना। 10,000 kg है, 10 ट्रक है, मैट है, 500 एप्पल्स है, ठीक है। नॉर्मल लॉस कितना है इसमें? 15% है, 1425। तो रिमेनिंग सेलेबल एप्पल्स कितने हैं? 8075। सो यहाँ पास ये कितना है? 3,23,000। ये कैसे आ रहा है? 40 रुपीज पर केजी। जो 3,23,000 रुपीज आया है वो 8075 से डिवाइड करके आया है। ये सब आप कैसे कैलकुलेट करोगे? ये देखो, ये आप जो ले रहे हो 3,23,000, कब ले रहे हो ये अमाउंट? एबनॉर्मल लॉस के बाद का। सबसे पहले आप एबनॉर्मल लॉस निकाल दिए, तो हमें नॉर्मल लॉस को इज्जत देनी ही नहीं है, नॉर्मल लॉस को इज्जत देनी ही नहीं है। सबसे पहले आप क्या करोगे, ये 34 लाख लिखा हुआ है 10,000 केजी के लिए, तो 34 रुपीज पर केजी क्या बन गया हमारा? कॉस्ट बन गया। इसमें से 500 हमारा रिमूव हो गया, मतलब 17,000 का चला गया, तो 34 रुपीज पर केजी ही हमारा इंक्लूडिंग फ्रेट है। 500 मल्टीप्लाई बाय 34 is 17,000।
3,40,000 माइनस 17 कितना होता है? 3,23,000। ये अभी भी 9,500 एप्पल्स हमारे लिए कितने हैं? 34 रुपीज में ही है। समझ में आ रही बात? लेकिन जब आपका नॉर्मल लॉस जो हो रहा है, जो मतलब स्टेल हो गया, डैमेज हो गया छोटे मोटे, तो वो सबको अपन क्या करेंगे? That is a normal loss. Truck नहीं डैमेज हो रहा है, <clears throat> एक दो पीस खराब हो रहा है, वो बोल रहा है जितना लॉस हो गया है उसको अपन नेट केजी बना देते हैं। 9500 माइनस 15% हमारा नेट केजी आ गया, and net KG will become what? Sellable one. तो 3,23,000 divided by 8075 is equal to 40 kg, 40 rupees per kg। तो ये हमारा हमेशा क्या बनेगा? कॉस्ट बनेगा हमेशा कोई भी कैलकुलेशन में। It is clear from above example, abnormal loss will not impact on per unit cost. हम क्या करते हैं, पर यूनिट कॉस्ट क्यों नहीं इंपैक्ट करता? क्योंकि जितनी कॉस्ट लगी है हम ये ट्रीट करते हैं कि हमको मिला ही नहीं, वो हमको कभी आया ही नहीं, हमको कभी भेजा ही नहीं गया वो गुड्स, हम एग्जैक्टली रिमूव कर देते हैं, इसलिए per unit cost will remain same. लेकिन जब हम नॉर्मल लॉस कैलकुलेट करते हैं, नॉर्मल लॉस के थ्रू करते हैं, तो हमें ये इंक्लूड करना पड़ता है। कमीशन हो गया। अभी accounting in the books of consignee. Consignee के बुक्स में एकदम सिंपल है, जो सबसे पहला स्टेप याद रखो, गुड्स आएगा नहीं, पहले क्या होगा, एडवांस भेजेगा। मेकिंग सेल कर रहा है यहाँ पास तो सेल करवा दो, लेकिन एडवांस तो पहले भेजने वाला है, ये वाली एंट्री पहली होती है। That is consignor account debit to bank. सबसे पहले क्या भेजता है? एडवांस। फिर उसके बाद क्या करता है? सेकंड क्या करता है? एक्सपेंस करता है। क्या वो खुद के लिए एक्सपेंस कर रहा है? खुद के लिए करता तो क्या एंट्री करता? Salary account debit to bank. लेकिन ये किसके लिए कर रहा है? कंसाइनर के लिए, तो consignor account debit to bank. समझ में आ रही बात? नेक्स्ट क्या करेगा? ये एक्सपेंस करने के बाद सेल करेगा, ये थर्ड एंट्री बनती। सेल करेगा तो क्या आता? पैसे आते। खुद का पैसा है क्या? नहीं, किसका है? कंसाइनर का। तो क्या एंट्री होगी? Consignor account debit to sales. Sorry, यहां पहले क्या किया है उसने? Cash and bank to consignor. पैसे आ रहे हैं लेकिन कंसाइनर के बिहाफ पे आ रहे हैं, तो कंसाइनी खुद के लिए नहीं कर रहा है, वो क्या कर रहा है? सेल रिकॉर्ड नहीं कर रहा है, directly cash and bank account debit to consignor's account. Next आ रहा है बैड डेट्स रिकॉर्ड करेगा। In case del credit commission नहीं मिल रहा है तो बैड डेट्स रिकॉर्ड करेगा। कैसे कर रहा है? Bad debts to customer account and customer account debit to वो जो भी रहेगा आपके कंसाइनमेंट तक पहुंचा देगा। And writing of bad debts when del credit commission is not allowed रहेगा तो consignor account debit, consignor personal account debit to bad debts. तो कंसाइनर को जितना पैसा देने वाला है उससे वो क्या कर देगा? डिडक्ट कर देगा। समझ में आ रही बातें?
And when del credit commission is allowed, तो उस केस में क्या करेगा, उसके कमीशन का जो अमाउंट रहेगा हम उससे क्या करेंगे, बैड डेट्स को वो सेट ऑफ करने की बात कर रहा है, लेकिन हम अलग से भी कर सकते हैं। Bank account debit to commission जो किया है, बाकी में कमीशन टू बैड डेट्स हमने एडजस्ट करने की कोशिश की है, वो सब के बारे में बोल रहा है वो। ओके, इसका एक क्वेश्चन आपको करना पड़ेगा, एडवांस सिक्योरिटी के लिए रहता है, this and that, वो ज्ञान दे रहा है।
वो बाय वाला है ना।
क्वेश्चन नंबर ये वाला वाई, हाँ कौन सा नीचे वाला, ये एक्स एंड वाई, ये बहुत बार आया है, इसको अपन रीड कर लेते हैं, don't worry. चलो, तो हमने कहा कौन कौन सा क्वेश्चन, इस एक क्वेश्चन नंबर इलस्ट्रेशन 2 अपन एक बार डिस्कस करते हैं। X sent on 1 July 2016 to Y goods costing rupees 50,000 and spent 1,000 on packing. तो ये क्या क्या हो रहा है आपको समझ में आ रहा है? ये क्या है 50,000 goods sent on consignment, ये क्या है बैंक है, consignors expense. On 3 July Y received the goods and sent his acceptance to X for rupees 30,000 payable at 3 months। ये क्या हो गया, बिल ऑफ एक्सचेंज टाइप का दे दिया है उसने, लेकिन ये क्या है एडवांस। ओके, तो ये कहाँ जाएगा, कंसाइनी का अकाउंट। मैं एक कंसाइनी का अकाउंट बनाना बहुत पसंद करूंगा। किसके बुक्स में बनेगा? डेफिनेटली कंसाइनर के बुक्स में बनेगा। तो जब भी देखो, ये पहले एक बार समझने की कोशिश करो, ये कंसाइनी, हाँ आगे कंसाइनी के बुक्स में वो ठीक है, वो अपन देखेंगे। मैं कंसाइनी का अकाउंट बना रहा हूँ कंसाइनर के बुक्स में। मेन मैं कंसाइनी अकाउंट समझो पहले, मेन इंपॉर्टेंट है। कंसाइनी एक कौन है हमारे लिए, हमको इससे पैसे आने वाले हैं। ओके, सो बार बार जब हमारा पेमेंट होगा तो bank account debit to consignee. So जो भी पैसे वो भेज रहा है तो कहां जाएगा बार बार, और सेल जब करेगा तब एंट्री क्या करेगा, Consignee to good consignment account, ये होने वाला है। तो सेल कहां आने वाली है, टू कंसाइनमेंट, ब्रैकेट में क्या आएगा, सेल। तो ये सेल रहेगा। सेल कितना रहेगा आपका, फॉर एग्जांपल 1000 है, उसने एडवांस कितना दिया हुआ है, तो एंट्री क्या होने वाली है, bank account debit to consignee advance के लिए। कोई वो डायरेक्टली कोई एक्सपेंस कर रहा है तो इसका तो पैसा जा ही रहा है, लेकिन वो क्या करेगा, क्या एंट्री होने वाली है, ध्यान आ रहा है आपको? ये जब कंसाइनमेंट अकाउंट था तो यहां पास क्या चल रहा था, बाय क्या लिखते हो यहाँ पास, कंसाइनी, ब्रैकेट में सेल। जब यहां पास कंसाइनमेंट में कंसाइनी लिखा है तो यहां पास कंसाइनी में क्या आएगा? Consignment account. Okay, अब यहां पास जो एक्सपेंस कौन कर रहा था? कंसाइनी। तब हम क्या लिख रहे थे यहां पास? कंसाइनी अकाउंट, चिन्मयी अकाउंट, ध्यान आ रहा है? तो हम क्या कर रहे हैं? कंसाइनमेंट टू कंसाइनी कर रहे हैं। तो यहां पास क्या आएगा कंसाइनमेंट के अंदर, कंसाइनी के अंदर बाय कंसाइनमेंट। ओके, समझ में आ रहा है? तो ये एक अकाउंट बनाना है, लास्ट में जो बैलेंस बचेगा वो भी क्या करेंगे, बाय बैंक करके हम पैसे ले लेंगे। कौन? कंसाइनी ले लेगा। सेटल करना है, वर्ड वगैरह यूज करना रहता है तो हम सेटल मतलब पेमेंट कर देंगे, और कुछ भी नहीं लिखा है तो बाय बैलेंस कैरिड डाउन करके ही लिखना चाहिए। ओके, नेक्स्ट आते हैं, Y received the goods sent his acceptance 30,000, Y spent 2,000 on freight and cartage 500 and godown rent 300 and 300 on insurance. इसमें से कौन कौन सा है जो आइटम रेकरिंग नेचर के हैं? <clears throat> Godown and insurance वो वहां का रहेगा। फ्रेट क्या है आपका और कार्टेज वन टाइम का है। On 31st December 2016, he sent his account sales along with the amount due to X, showing that 4/5 of the goods has been sold for rupees 55,000. 50,000 का 4/5 क्या कर दिया है? सोल्ड कर दिया। तो 1/5 क्या बचेगा? अनसोल्ड कितना है? 1/5, that is 10,000। ये कैसे निकल के आ गया बहुत बच्चों के लिए? 50 के multiply by 1 divide by 5। Okay, Y, हाँ आगे क्या है? सोल्ड कितने में कर दिया है? अब बताओ 4/5 कितने का था? 40K का था। कितने में सेल कर दिया है उसने? 55K में कर दिया है। Got my point? <clears throat> Y is entitled to commission of 10%, तो इसके ऊपर उसको 10% का और क्या मिल जाएगा? Commission. One of the customer turned insolvent and could not pay 600 due from him. Show the necessary journal entry in the consignee's book. तो सबसे पहले जिस फ्लो में इसने लिखा है अपन करना चालू करते हैं, आप लोग हेल्प करो। First entry goods sent on consignment की ही करेंगे। तो सबसे पहले इसको क्या मिलने वाला है बताओ? सबसे पहला इन्वॉल्वमेंट आएगा एडवांस का। एडवांस मिल रहा है, ये दे रहा है, तो किसको दे रहा है? कंसाइनर टू बैंक नहीं है, क्या देगा? बिल्स पेबल है ये। अरे भूलो मत बच्चों, X to, तो यहां कंसाइनर मैं लिख रहा हूं, तो कंसाइनर कौन है यहां पास? एक्स। सो देख लो भाई, X is a consignor और Y is कंसाइनी। तो सबसे पहली एंट्री एडवांस की होगी, जो एक्सेप्टेंस दिया है एक्स टू बिल्स पेबल। सबसे पहले रीजन क्या है, वहां पास कहीं भी नहीं लिखा, उसने वर्ड यूज करने की कोशिश की है एक्सेप्टेंस ऑफ 3 मंथ्स, तो आपको समझना पड़ेगा कि ये किस चीज के लिए है। ओके, नेक्स्ट इसने क्या किया है बताओ, <clears throat> खुद ने एक्सपेंस किया है। मैंने पहले भी बोला था उसने सीक्वेंस से सारी एंट्री दे दी है, सेल की, एक्सपेंस की, फिर एडवांस की। पहला एंट्री क्या हो रहा है या डेट से अपन देखा जाए, सबसे पहले एडवांस आएगा फिर एक्सपेंस करेगा। सो किसके भी आपने करा, एक्स टू बैंक, तो भाई ये एक्स का है तो एक्स को हम डेबिट करते जाएंगे। एक टाइम आएगा बड़ा सा क्रेडिट आएगा, कब आएगा वो सेल वगैरह के टाइम में आएगा, देखेंगे। नेक्स्ट क्या है, 3 मंथ्स के बाद उसका क्या हो रहा है, बिल्स पेबल टू बैंक, उसके पैसे जा रहे हैं, वो सब ध्यान देना पड़ेगा। ये एंट्री आप भूल ही जाओगे। क्यों भूल जाओगे? <clears throat> Advance ले लिया, बात खत्म हमारी। एडवांस किस में ले लिया, ये एक्सेप्टेंस 3 महीने के बाद में, जुलाई है, अक्टूबर में आ गया। उसने बोला है वाई ने स्पेंड किया, एक्सपेंस कब किया है, ऑन 3 जुलाई। ये एंट्री भी करनी चाहिए, तो वो इसने कर दी है पहले एक्सपेंस की 3 जुलाई को। बाद में अकाउंट सेल कब सेंड कर रहा है वो, 31 दिसंबर 2016 ही सेंड अकाउंट सेल। 31 दिसंबर के पहले क्या हो रहा है, जो बिल ऑफ एक्सचेंज था वो क्या हो रहा है, मैच्योर्ड हो रहा है 3 मंथ्स का। तो अक्टूबर में उसने क्या कर दिया, पैसे ले लिए बिल्स पेबल के अगेंस्ट में। 31 दिसंबर को सेल की एंट्री करेगा, कितने की, 55,000 की। So sale been affected, trade receivable oblique bank, कुछ भी नहीं दिया है तो टू एक्स। ये पैसे किसके हैं, एक्स के। मैंने बोला था ना कि एक्स एक टाइम आएगा बड़े से क्रेडिट हो जाएगा। कितने से क्रेडिट हो गया यहाँ पास एक्स, 55,000 से क्रेडिट हो गया, राइट। अभी जो कमीशन देना है तो कमीशन टू ट्रेड रिसीवेबल भी कर सकते हो और एक्स भी कर सकते हो ये, लेकिन अब ये कैसा लॉजिक है इसके ऊपर किसको किसको समझ में आ रहा है? कमीशन बताओ इसके लिए क्या है भाई, किसके बुक्स में हो, कंसाइनी के बुक्स में, उसके लिए इनकम है, debit all expense and losses होता है। यहाँ पास ऑन बीइंग बैड डेट्स के बारे में बात कर रहा है, ये बैड डेट्स के लिए। चलो ये सेल हो गई, ये सेल की एंट्री हो गई है। कमीशन की एंट्री आने से पहले उसने यहाँ पास बैड डेट्स रिकॉर्ड किए हैं, जो पैसे हमको यहाँ कहीं डेल क्रेडिट कमीशन था क्या, नहीं था। तो जो भी बैड डेट्स हो रहा है हम एक्स के अमाउंट से क्या करने वाले हैं, लेस करने वाले हैं, एक्स को जो देने वाले हैं। तो जितना भी हम उसको क्या कर रहे हैं, डेबिट दे रहे हैं। यदि पैसे हमको जो नहीं देने हैं उसको हम क्या कर रहे हैं, डेबिट दे रहे हैं, और जो भी पैसे देने हैं हम उसको क्या कर रहे हैं, क्रेडिट दे रहे हैं। तो एक्स will be here क्या हो रहा है, बैड डेट्स के रिगार्डिंग क्या हो रहा है, डेबिट कर दिया, X account debit to trade receivable. Due to सारी इंफॉर्मेशन बराबर से अवेलेबल नहीं है, इसलिए कितना अमाउंट एग्जैक्टली रिसीवेबल है और नहीं है ये कुछ भी दिया नहीं है, लेकिन यहाँ पर बोला है 600 का क्या हो गया, बैड डेट। दूसरा तरीका क्या हो सकता है, बैड डेट्स का अकाउंट यहाँ पर रेस किया जा सकता है, लेकिन वो कौन करता है बताओ? इसके यहाँ बैड डेट्स हो रहा है क्या? नहीं हो रहा है। कहाँ? कंसाइनर के बुक्स में कंसाइनर अपने यहाँ बैड डेट्स की एंट्री करता है। नेक्स्ट है लास्ट में ये कमीशन के नाम से भी कर सकता था। अब बताओ इसको कमीशन कितने अमाउंट के ऊपर मिलेगा? एनीवन? पूरे के पूरे 55 के ऊपर मिलेगा, because इसका जो लायबिलिटी डेल क्रेडिट कमीशन मिल रहा है क्या? नहीं मिल रहा है। तो इसको बोलता है बैड डेट्स हो नहीं हो मेरे से मतलब नहीं है, मेरे को पूरे के पूरे कमीशन के ऊपर क्या मिलने वाला है? कितना परसेंट था? 10%। तो पूरा का पूरा इसको क्या मिल जाएगा? कमीशन मिल जाएगा। ये बैड डेट्स का कमीशन से कब एडजस्ट होता? जब डेल क्रेडिट कमीशन होता। तो हम पहले क्या कर देते, जो कमीशन अर्न्ड है 55 उसको हम 600 से, देखो एक बार कमीशन क्या कर रहे हैं हम क्रेडिट, एक बार क्या कर रहे हैं हम डेबिट, वो क्या हो जाता if del credit commission यहाँ पर होता तो। लास्ट में on settling the account X to bank, इसके लिए आपको क्या बनाना पड़ेगा? If commission include del credit commission, he would not be able to debit the X for the bad debts. In that case debit account should be the commission earned account. हमने कमीशन अर्न्ड हमारा एक्चुअल में क्रेडिट ही होना चाहिए कंसाइनी का, because credit all income and gains. But यहाँ पर in case del credit commission होता तो हम उसको डेबिट करके उसका क्रेडिट कम कर देते। ओके, ये भी हो गया, ठीक है। इसको एक बार देखो, इसके कुछ एक अकाउंट एक क्वेश्चन डिस्कस करके उसको सॉल्व करो, then only you will understand कि how to deal with that. Main यहाँ पास आपका नॉर्मल एंड एबनॉर्मल लॉस के साथ वाला जो क्वेश्चन है उसको जरूर करना एक ना एक, क्योंकि नॉर्मल ये लॉस वाला हटा दो, कमीशन भी सब आप सॉल्व कर लोगे। Main normal loss and abnormal loss का जब क्वेश्चन है तो उसमें जो क्वांटिटी होती है वो चेंज होने लगती है, जिसको आपको कैटर करना पड़ेगा। Done. So that's it for today. See you all in the next lecture. Take care. Bye bye.